Hello everyone, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि लाइक Vedemy पे Csir का कोर्स आ चुका है, कई लोग को पता भी होगा, कई लोग सब्सक्रिप्शन ले भी चुके होंगे। तो Vedemy पे जो Csir की क्लासेस है वो 8 जैन से स्टार्ट होने वाली है, लेकिन जो उसका सब्सक्रिप्शन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। अगर आप अभी लेंगे, लाइक आप लाइक 8 तारीख तक लेंगे तो आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। तो जल्दी से जल्दी Vedemy ऐप डाउनलोड करिए, Vedemy की वेबसाइट पर जाइए, वहाँ से Csir course ले लीजिए। और एक इन्फॉर्मेशन मैं और, और देना चाहूँगा कि जिन बच्चों ने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, ऑलरेडी ले रखा है, तो वो अपनी रिसिप्ट जो होगा seven five one eight three five four three nine five इस नंबर पे वो अपनी रिसिप्ट व्हाट्सएप पे ज़रूर भेज दें या टेलीग्राम के थ्रू ज़रूर भेज दें, ताकि उनको टेलीग्राम ग्रुप्स के लिंक दे दिया जाए, तो आप टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो सके for doubt and other notification related queries. ठीक है, तो चलिए अब शुरू करते हैं आज के वीडियो के बारे में। सो, आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ एक बहुत ही अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में, गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में, खासकर एमएससी बॉटनी स्टूडेंट्स के लिए या बीएससी बॉटनी स्टूडेंट्स के लिए। लाइक अगर आपने graduation in science botany stream में कर रखा है तो उनके लिए उनके लिए वीडियो बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। इसमें जो पोस्ट है वो पोस्ट का नाम है सेक्शन सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर, और ये पोस्ट है from Delhi subordinate services related selection board. तो जो दिल्ली का ये बोर्ड है, Delhi subordinate services selection board, उसकी तरफ से एक पोस्ट निकली है सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर। इस पोस्ट में एमएससी या बीएससी जिन्होंने बॉटनी में कर रखा वो उसके लिए एलिजिबल है। एक समरी में बता दूं मैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एमएससी और बीएससी, क्या बीएससी और एमएससी इन बॉटनी। इसका जो सिलेक्शन होगा, इसका सिलेक्शन एक रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू होगा। रिटन एग्जामिनेशन लिया जाएगा, देन उसके बाद इंटरव्यू होगा, और इसका जो फॉर्म होगा वो 9 जनवरी से स्टार्ट हो, होगा और 7 फेब इसकी लास्ट डेट होगी टिल 12 अराउंड 12 पीएम। तो मैंने क्या बताया, ये एक सेक्शन ऑफिसर की जॉब है हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में from Delhi subordinate services selection board. इसमें एमएससी या बीएससी बॉटनी के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। इसमें एक रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू सिलेक्शन होगा। अब चलिए बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि मैं बता, मैंने बताया कि इस, इसका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो 9 जनवरी को स्टार्ट होगा और क्लोजिंग डेट एप्लीकेशन इसका 7 फरवरी है। और इसमें बात करते हैं और डिटेल्स के बारे में कि नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है। तो यहाँ जहाँ की यहाँ की आप देख सकते हैं, इसमें जो फर्स्ट वाला जो सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर है, इसमें लेवल 6 का पे है और इसमें अनरिजर्व कैटेगरी में 40 सीट्स है, ओबीसी में 25 सीट्स है, एससी में 13 सीट्स है, एसटी वालों के लिए 6, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 5 सीट्स, तो टोटल 89 सीट्स है और पीडब्ल्यू कैटेगरी में 4 सीट्स है। और जो उनका जो सेकंड पोस्ट है सेक्शन ऑफिसर ही, इसमें लाइक अराउंड 19 सीट्स है, 2 अनरिजर्व, 8 ओबीसी, 4 एससी, एसटी कैटेगरी, तो टोटल मिला के इसमें 108 सीट्स पे ये वैकेंसी आई है। तो बहुत ही एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके लिए।
अब बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पे इन्होंने जैसे कि बोला कि आप इस, आपको कैसे अप्लाई करना, तो आपको इस वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना है सेवन फरवरी तक। और इसमें रिक्रूटमेंट कैसे होगा, कंडक्ट एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएगी, उसके थ्रू इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस किया जाएगा। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में और डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट पोस्ट के बारे में, जो सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर है। इसमें सीट्स मैंने ऑलरेडी बता दी, टोटल 89 सीट्स हैं। अब इसमें देख सकते हैं क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो इन्होंने यहाँ मेंशन किया हुआ है डिग्री इन एग्रीकल्चर इन और इन साइंस विद बॉटनी। तो degree in science with botany from recognise university, इन्होंने डिजायरेबल कुछ मांगा है, लेकिन जो इन्होंने एक्सपीरियंस में, अब ये भी सवाल उठता है कुछ एक्सपीरियंस मांगा है कि नहीं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपीरियंस में इन्होंने कुछ नहीं मांगा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इन्होंने एक्सपीरियंस में नील मांगा है, मतलब लाइक जो फ्रेशर हो, इसमें किसी भी एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, आप फ्रेशर हैं तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो इसमें जो और जो सेकंड पोस्ट है, इसमें एक चीज और ध्यान रखिएगा, लाइक लेवल ऑफ पे जो होगा thirty five thousand four hundred to one lakh twelve thousand तक होगा। और जो एज लिमिट होनी होगी वो कि एटीन टू सेवेंटी ईयर्स है। कितनी है? एटीन टू ट्वेंटी सेवन ईयर्स इसकी एज लिमिट है। और रिलैक्सेशन है, रिलैक्सेशन के बारे में like OBC, S C, S T लोगों के रिलैक्सेशन भी है, वुमेन्स के लिए भी रिलैक्सेशन है, उसकी बात बाद में की जाएगी, वो आगे भी आगे आएगा। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने कुछ और भी पॉइंट्स मेंशन कर रखे, लाइक सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए, ओबियसली बात है, लाइक एज, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो इन्होंने इसमें मेंशन कर रखा उस वो सारे आपको उससे लाइक उसमें आप अप्रूव होने चाहिए। और अप्लाई करने के लिए अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पे जाना है। तो मैंने क्या बताया कि जो एज लिमिट होगी वो 18 टू 27 इयर्स होगी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, बाकी रिजर्व कैटेगरी के लिए कुछ रिलैक्सेशंस भी है, वो आगे मैं बताऊंगा। अब बात कर लेते हैं फीस के बारे में। तो यहाँ पे जैसे फीस दिया गया है, फीस जो होगी वो हंड्रेड होगी, हंड्रेड रुपीज की फीस होगी। लेकिन जो वुमेन कैंडिडेट्स या फिर S C, S T, P W के कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई फीस नहीं होगी। तो जो भी स्टूडेंट्स मेल, मेल अनरिजर्व और ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उनकी फीस हंड्रेड होगी। सिर्फ इन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को फीस देनी है, बाकी women, S C, S T, women from unreserved category and OBC category और बाकी एससी एसटी कैटेगरी के सारे सबके लिए कोई फीस नहीं है, उनके लिए बिल्कुल फ्री एग्जामिनेशन है ये। अब बात लेते कर लेते एग्जामिनेशन स्कीम क्या है। तो एग्जामिनेशन स्कीम उन्होंने बताया कि दो फेज में या दो टायर में एग्जामिनेशन होगा। पहले टायर में बोला है कि आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 200 क्वेश्चन होंगे, टोटल मार्क्स भी 200 होगा, देन ग्रैंड टोटल 200। अब इसमें syllabus क्या है, syllabus आप देख सकते हैं। फर्स्ट सेक्शन में general awareness, reasoning, arithmetical test, Hindi language या कॉम्प्रिहेंसिव, इसमें हिंदी लैंग्वेज का भी आपका टेस्ट होगा, साथ ही इंग्लिश लैंग्वेज का भी टेस्ट है। और जो सेक्शन बी होगा आपका सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, लाइक जो बॉटनी से है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट बताया है इन्होंने जो, जो सेकंड कैटेगरी है, जो सेकंड सॉरी जो एग्जामिनेशन है उसमें भी अराउंड 200 क्वेश्चंस होंगे, टोटल मार्क्स इसका 200 होगा। सेक्शन ए में भी वही सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन होंगे और जो सेक्शन बी होगा इसमें इंग्लिश लैंग्वेज रिलेटेड क्वेश्चन होंगे और सबका वेटेज भी दिया रखा है। इसके बाद बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मेंशन कर रखी है उन्होंने कि जो टायर वन जो पहला एग्जामिनेशन होगा उसको बस यूज किया जाए क्वालिफाई के लिए, क्वालिफिकेशन पता करने के लिए, लाइक आप क्वालिफाई है कि नहीं आगे के राउंड्स के लिए, उसमें सिर्फ टायर जो पहला एग्जामिनेशन होगा उसका यूज किया जाएगा। और जो सेकेंड एग्जामिनेशन होगा उसका फर्दर सिलेक्शन के लिए होगा, लाइक कि कुछ पहले टायर वन में कुछ बच्चे सेलेक्ट किए जाएंगे based on the qualifying marks, then जो सेकेंड एग्जामिनेशन होगा उसका यूज किया जाएगा उन चुने हुए बच्चों में आगे लाइक सिलेक्शन के लिए। तो एक बात यहाँ पे क्लियर हो गई कि यहाँ पे दो मोड ऑफ दो एग्जामिनेशन होंगे। पहला एग्जामिनेशन सेक्शन ए में एप्टीट्यूड क्वेश्चन होंगे, सेक्शन बी में आपके सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। और जो सेकंड एग्जामिनेशन होगा उसमें सेक्शन ए में सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन होंगे और सेक्शन बी में कुछ इंग्लिश लैंग्वेज रिलेटेड क्वेश्चन होंगे आपके पास। अब देख लीजिए यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स, तो जो भी जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं उनके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स है 40%, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 35%। अब यहाँ पे दिल्ली क्यों मेंशन कर रखा है क्योंकि इन्होंने बोला कि अब दूसरे स्टेट से भी ओबीसी के लिए भी यही रहेगा, लेकिन जो उनका सर्टिफिकेट होना चाहिए वो सेंट्रल से होना चाहिए। नेक्स्ट एससी एसटी के लिए 30% होना चाहिए। तो ये क्वालिफाइंग मार्क्स है कि जनरल के लिए 40 मार्क्स, 40% मार्क्स, ओबीसी के लिए 35% मार्क्स और एससी एसटी के लिए 30% मार्क्स। सो, इसमें आप एक लास्ट डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि कुछ रिजर्व कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए एज रिलैक्सेशन भी है, तो वहीं वहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है जो अनरिजर्व कैटेगरीज थे उनके लिए क्या एज लिमिट थी 18 टू 27, और जो S C S T candidates उनको 5 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा, लाइक वो 32 ईयर्स तक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी वालों के लिए 3 ईयर्स का रिलैक्सेशन होगा, मतलब लाइक वो 30 ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हैं। पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स के लिए 10, 15 और ओबीसी के लिए basis of the reserve categories. So ये इनका एज लिमिटेशन है। और होप कि मैंने अपने काफ़ी डिटेल्स बता दी गई। बाकी ये जो ये जो पीडीएफ डॉक्यूमेंट है आपके इस लिंक के डिस्क्रिप्शन में मिल, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसे आप इसके जो ऑफिशियल वेबसाइट है DSSB की वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार फिर मैं समरी बता देता हूँ, ये सेक्शन ऑफिसर की जॉब है in horticulture department from Delhi DSSB board. और इसमें जो इसका सिलेक्शन होगा वो दो एग्जाम दो एग्जामिनेशन के थ्रू होगा। इसमें जिन्होंने एमएससी इन बॉटनी का रखा है या बीएससी इन बॉटनी रखा है, मतलब लाइक कोई भी साइंस डिग्री होनी चाहिए बॉटनी में, उसके लिए एलिजिबल है। इसका स्टार्टिंग डेट है नाइन जनवरी, नाइन जनवरी से फॉर्म स्टार्ट होगा और सेवन फेब तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सो वेल, इसमें मैंने अभी काफ़ी डिटेल्स दे दी। अगर आपके इसके बाद भी कोई क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप ये मत पूछिएगा लाइक एमएससी जूलॉजी वगैरह एलिजिबल है कि नहीं, तो यहाँ पे ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, सिर्फ बॉटनी के स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल है। कोई इसके अलावा भी और कोई कमेंट्स होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you and bye bye.